अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मेरे दोस्त, अपने एक नए व्लॉग में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज का जो टॉपिक है मेरा वो बच्चों की स्कूलिंग को लेके है और पिछले एक महीने से मेरे बच्चे यहाँ पे school जा रहे हैं और मैंने अपने बच्चों का एडमिशन करा दिया है। तो इनसे पूछूंगा कि अभी रिसेंट ये कुछ टाइम पहले पाकिस्तान से आए हैं, तकरीबन तीन महीने पहले, तो इनसे ये पूछूंगा कि पाकिस्तान की स्कूलिंग में और यहाँ की स्कूलिंग में इनको क्या डिफरेंस फ़ील हो रहा है। तो आए वीडियो शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मनाहिल, कैसी हैं आप?
वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक।
मनाहिल, मुझे सबसे पहले ये बताएं कि रिसेंटली आप पाकिस्तान में school जा रही थी तकरीबन चार महीने पहले, तो आप अभी यहाँ पे आपको एक महीना हो गया school जाते हुए, तो क्या आपको डिफरेंस फ़ील हो रहा है यहाँ पे पढ़ाई में?
यहाँ पे तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस है क्योंकि यहाँ की टीचर भी बहुत ज़्यादा अच्छी हैं, बच्चों को बहुत ज़्यादा प्यार से पढ़ाती हैं और यहाँ की पढ़ाई भी बहुत अच्छी है कि जो school में हम लोग पाकिस्तान में जो भारी भारी बैग उठाते थे तो हमारे सारी रात कंधों में दर्द रहता था और यहाँ पे सिर्फ़ एक नोटबुक होती है जो आपको लेकर जानी होती है school डेली।
ठीक है। अच्छा, मुझे ये बताएं कि कितनी देर की आपकी क्लास होती है?
हमारी क्लास नाइन्टी मिनट की होती है। बाकी
ठीक है, लेकिन टोटल आप कितने बजे जाती हैं और कितने बजे आपका ऑफ होता है?
मैं जाती हूँ सुबह नौ बजे और आती हूँ साढ़े तीन बजे।
साढ़े तीन बजे। इसके अलावा आपके कितने आ, कोई क्लासेस होती हैं, कितने किस्म के सब्जेक्ट्स हैं यहाँ पे आपके?
हमारे यहाँ school में तीन वो हैं सब्जेक्ट्स हैं और ए, उसमें से एक है मैथ्स और साइंस है और एक है उनकी पुर्तगीज़।
ठीक है, तो मुझे ये बताएं, आपको चूँकि आपको इंग्लिश आती है, पुर्तगीज़ अभी आती नहीं है, आप नए नए हो यहाँ पे, ये लोग पुर्तगीज़ बोलते हैं, तो कैसे आप अपनी बात वो आपको कैसे समझा पाते हैं और आप उनको अपनी बात कैसे समझा पाती हैं?
यहाँ की टीचर्स जो होती हैं उन्हें बहुत ज़्यादा इंग्लिश अच्छी आती है तो इस वजह से प्रॉब्लम नहीं होती बिल्कुल भी।
अच्छा, आप लकी हैं क्योंकि यहाँ पे जो आपका स्कूलिंग सिस्टम है, यहाँ पे सारी जो टीचर्स हैं वो पढ़ी लिखी हैं, मतलब उन्हें अंग्रेज़ी अच्छी आती है, तो आप इस बारे में लकी रहीं। लेकिन फिर भी और स्कूलों में जो मैंने बच्चों के इंटरव्यू किए हैं उन टीचर्स को भी अंग्रेज़ी आती है, मगर इतनी ज़्यादा नहीं आती जितनी मैंने यहाँ पे देखा कि बड़ी अच्छी अंग्रेज़ी बोल रही हैं। तो दूसरा, ये आपको पुर्तगीज़ सिखाने में आपकी मदद कर रही हैं, और आपकी क्लास में आ, क्या ये तमाम बच्चे यहाँ पुर्तगीज़ ही हैं या डिफरेंट डिफरेंट अलग अलग कंट्रियों से आए हुए हैं?
यहाँ पे अलग अलग कंट्रियों से आए हुए हैं। एक यहाँ के कुछ कुछ बच्चे हैं जो यहाँ से ही हैं और कोई ब्राज़ील से आया हुआ है और इसी तरह की कंट्रियों से आया हुआ है।
अच्छा, तो ये बताएं, पुर्तगीज़ सीखने में आपको मुश्किल तो नहीं हो रही?
नहीं, इतनी नहीं हो रही जितना मैंने एक्सपेक्ट किया था कि मुझे बहुत होगी, क्योंकि यहाँ की टीचर बहुत ज़्यादा तरीके से पढ़ाती हैं कि ये नहीं लगता कि बहुत ज़्यादा मुश्किल है और जिस तरह एक एक सेंटेंस वो एक दिन में पढ़ा देती हैं तो प्रॉब्लम नहीं होती।
दूसरा मुझे ये बताइए मनाहिल कि आपको यहाँ पे स्टेशनरी वगैरह जो दी गई हैं, इसके कोई चार्जेस इन लोगों ने लिए हैं आपसे?
नहीं, इन्होंने कोई चार्जेस नहीं लिए।
क्या क्या दिया है इन लोगों ने आपको?
इन्होंने मुझे सारी स्टेशनरी दी है, जिस तरह इन्होंने मुझे ग्लू दे दी, स्केल दे दिया, और मार्कर्स वगैरह, कलर्स, ऐसी सारी चीज़ें इन्होंने मुझे दे दी।
बुक्स वगैरह सारी दी हैं?
जी, सारी बुक्स दी।
मेरे दोस्तों एक मज़े की बात आपको बताऊं कि मुझे तो बहुत बड़ा बहुत बड़ा डिफरेंस यहाँ फील हुआ है, इसलिए कि जब मैं इन लोगों को पाकिस्तान में स्कूल ड्रॉप करने जाता था तो मुझे एक पर्चा पकड़ा दिया जाता था कि ये आपको दस तारीख तक फ़ीस भरनी है, ठीक है। तो अब मुझे चूँकि आदत थी, अब जब यहाँ पे दस तारीख गुजर रही थी तो मुझे ऐसा लग रहा था कि कोई ना कोई एक पर्चा पकड़ाएंगे जिसमें ये बोलेंगे ये एक्स्ट्रा करिकुलम हमारे यहाँ हो रहे हैं, इसकी आपको इतनी इतनी फ़ीस जमा करानी है, या हमने इनको इतने इतने मार्कर दे दिए, इतनी कलर पेंसिलें दे दी, इतनी बुक्स दे दी, इसकी फ़ीस जमा कराएं। किसी किस्म के कोई पैसे मुझे देने नहीं पड़े। आज पूरा एक महीना हो गया मेरे बच्चों को स्कूल जाते हुए, बहुत सारी स्टेशनरी दी है, बहुत सारे मार्कर दिए हैं, किसी किस्म का कोई पैसा नहीं लिया। इवन मैं आपको मज़े की बात बताऊँ कि मैं अभी मरी, मरीना ग्रंदे में हूँ और यहाँ पर ये बच्चों को घुमाने लेके जा रहे हैं लिस्बन की तरफ, पूरी इन्होंने बस की है, उसका भी इन्होंने मुझसे कोई पैसा नहीं लिया। और आ, हमारे पाकिस्तान में मुझे अच्छी तरह याद है, आ, जिस स्कूल में ये पढ़ रही थी वहाँ जो भी एक्स्ट्रा काम होते थे उसके एक पर्चा पहले आ जाता था कि इतनी इतनी फ़ीस जमा करा दें। कहीं अगर पिकनिक पे लेके जा रहे हैं तो भी <laughs> हमसे पैसे लिए जाते थे कि हम पिकनिक पे जा रहे हैं, इतनी इतनी फ़ीस जमा करा दें। यहाँ पे कोई ऐसा सिस्टम नहीं है, विच इज़ वेरी नाइस। और वो सारे पेरेंट्स जो कि यहाँ पुर्तगाल यूरोप आ रहे हैं अपनी फैमिली के साथ, तो ना तो अच्छी चीज़ ये है कि ना तो उनको कोई अस्पताल में बिल देने पड़ते हैं, ना तो उनको किसी किस्म की कोई स्कूल की फ़ीस देनी पड़ती है, ठीक है ना, और ना ही स्कूल जाते हुए वो एक्स्ट्रा फ़ीसें जो होती हैं वो आप लोगों को देनी पड़ती हैं, या टोटल हर चीज़ फ्री है। अच्छा मनाइल, मुझे ये बताएं, अक्सर पाकिस्तान में मैं जब आपको स्कूल छोड़ के आता था तो आप कहती थी बाबा आज नहीं जा रहे, आज बिल्कुल दिल नहीं हो रहा। तो इस किस्म का आपको यहाँ एक महीने में तो अभी या तो आप नई नहीं है कि आपने मुझे ये नहीं बोला कि छुट्टी करवा दो, या आपका यहाँ पर खुद ही दिल चाह रहा है स्कूल जाने का?
नहीं नहीं, यहाँ पे मेरा खुद ही दिल चाह रहा है स्कूल जाने का, क्योंकि पाकिस्तान में टीचर बहुत ज़्यादा डांटती थी और यहाँ पे इतनी प्यार से टीचर पढ़ाती हैं, तो यहाँ पे दिल चाहता है कि डेली जाओ।
ठीक है।
तो वरना यहाँ पे क्लासेस बहुत ज़्यादा लंबी होती हैं, लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा दिल चाहता है कि जाओ डेली।
अच्छा, आपका ब्रेक का टाइम कितना होता है?
हमारे यहाँ ब्रेक का टाइम ज़्यादा होता है और पढ़ाई कम होती है।
अच्छा, मतलब सारा वक्त नॉर्मली खिलाते ही रहते हैं। एक बात और बताऊं मेरे दोस्तों, मैंने एक बात इन लोगों में नोट की है कि ये बच्चों को ना सिर्फ ज़्यादा फोकस कर रहे हैं तमीज़ और मैनर्स एडिकेट सिखाने में। मतलब हमें तो जैसे सिंध एक हमारी क्लास होती थी तो हमें गीत गड़ी जा गजड़ी गायों जो तो ठंडा मीन बसाए बागान में जो अन पचाए, अभी तक याद है मुझे। तो हमारे यहाँ ये पोयम ये हमें रटाई जाती थी जिनका अभी तक मुझे कोई फ़ायदा नहीं है। लेकिन यहाँ के स्कूलों में मैंने देखा कि ये आपको तमीज़ सिखा रहे हैं कि आपको माशरे में रहना किस तरह है, आपको सड़क किस तरह क्रॉस करनी है, ये जब इशारा आ जाए तो आपको किस तरीके से इस इशारे पे चलते हुए आपको रोड क्रॉस करनी है। ये ये आपको ना माशरे में रहने की तमीज़ सिखा रहे हैं ये ना बच्चों को। ये हमारी स्कूलों की तरह ये नहीं कर रहा है कि अगर इंग्लिश है तो इंग्लिश का ऐसे आपको रटवा दिया, सिंधी है तो अगर सिंधी हमें पढ़ा रहे हैं, उर्दू पढ़ा रहे हैं तो ऐसे याद करवा दिए, सिंधी की बड़ी बड़ी पोएमें याद करा दी, ऐसा यहाँ पे नहीं हो रहा है। यहाँ पे आपको सबसे पहले फोकस कर रहे हैं वो माशरे में इन बच्चों को तमीज़ सिखा रहे हैं कि इस माशरे में आपको रहना किस तरह है, लोगों के साथ मिलना किस तरह है, आपको अपने एडिकेट्स में रहते हुए सारे काम करने। तो विच इज़ वेरी नाइस. मैं कहता हूँ पाकिस्तान में भी हमारे यहाँ ऐसा ही होना चाहिए। और ये जब रोज़ाना सुबह बैग लेके जाती हैं तो मैं हैरान होता हूँ कि बैग इनका ऑलमोस्ट एक एक बुक होती है। और पाकिस्तान में जब ये जाती थी, जब छोटी थी, अभी भी जब मैं इनको लेके जाता था कोई अठारह बीस महीने पहले यहाँ आने से, तो मुझे याद होता था कि मुझे याद है अच्छी तरह कि मैं इनका बैग खुद अपने हाथ में पकड़ता था। इतनी इतनी मोटी मोटी इनकी बुक्स होती थी और वो बैग लदा हुआ होता था, वो मुझसे भी नहीं उठाया जा रहा होता था। यहाँ पर ऐसा कोई चक्कर नहीं है। मनाइल, मुझे ये बताएँ कि यहाँ पे स्कूल में आपके साथ कितने इंडियन और पाकिस्तानी हैं टोटल आपकी क्लास में?
जी, मेरी क्लास में तो कोई भी नहीं है मतलब पाकिस्तानी, लेकिन जो थ्री और फाइव क्लास में मेरी दो इंडियन दोस्तें बनी हैं और उनमें से एक पाकिस्तानी भी हैं, वो भी बहुत अच्छी हैं। तो वो भी मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती हैं क्योंकि उन तीनों को जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छी पुर्तगीज़ आती है। तो वो भी मुझे सिखाती रहती हैं कि ऐसे पुर्तगीज़ बोलनी है, ऐसे ये बोलते हैं, तो वो बहुत अच्छा है।
अच्छा, मुझे लगता है कुछ वेदर का भी इफ़ेक्ट है कि यहाँ मौसम ठंडा है, वहाँ पाकिस्तान में आप लोग गर्मी में स्कूल जाते थे। ज़ाहिर है हम जहाँ आप लोग जहाँ पढ़ रहे थे वहाँ एसी तो होते नहीं थे, तो मुझे लगता है ये वेदर भी बड़ा इम्पैक्ट करता है आप लोगों के लिए, क्योंकि वहाँ पे जब मैं आपको लेने आता था स्कूल से तो पसीने में आप तर हुई हुई होती थी, ऊपर से फिर लाइट भी चली जाती थी वहाँ स्कूलों में। तो ये ये सारी चीज़ें जो हैं, ये ये सारे फैक्टर जो हैं वो मैटर करते हैं, मुझे लगता है।
जी बिल्कुल, ये बिल्कुल मैटर करते हैं।
मैटर करता है। अच्छा, ये बताएं, यहाँ इंग्लिश पढ़ा रहे हैं ना आपको?
जी, यहाँ पे इंग्लिश पढ़ा रहे हैं, लेकिन यहाँ पे जो इंग्लिश के जो वर्ड्स हैं वो उसी तरह पढ़ा रहे हैं क्योंकि यहाँ पे बच्चों को भी इंग्लिश सही से आती नहीं है, तो वो भी थोड़े थोड़े सेंटेंस जैसे मुझे पुर्तगीज़ सिखाते हैं वैसे उन बच्चों को इंग्लिश सिखाते हैं।
नहीं आती है, ठीक है। ठीक है, तो इंग्लिश जो आपका फोर्थ स्टैंडर्ड पाकिस्तान में था, उसी लेवल की फोर्थ स्टैंडर्ड की इंग्लिश आपको यहाँ पढ़ाई जा रही है या ये थोड़ी सी एडवांस्ड है?
नहीं, बिल्कुल भी वैसे नहीं पढ़ा रहे क्योंकि यहाँ पे बच्चों को बहुत ज़्यादा इजी इजी सेंटेंसेस पढ़ा रहे हैं कि एक दिन में एक सेंटेंस बच्चों को थोड़े थोड़े दे रहे हैं ताकि उन्हें सही से याद हो जाए।
एक और मैं मज़े की बात बताऊँ मेरे दोस्तों, मैंने अपने बेटे का एडमिशन यहाँ पे, ये पाकिस्तान में स्कूल नहीं जा रहे थे, तो मैंने यहाँ पे इनका स्कूल में एडमिशन कराया है किटी गार्डन में। किटी गार्डन ही कहलाते हैं। तो ये भी बहुत खुश हैं। हालांकि ये जब पाकिस्तान में मैं इनका इनकी वालदा एडमिशन करा रही थी तो ये रोते थे कि मुझे स्कूल नहीं जाना, और अब ये ज़िद कर रहे होते हैं कि बाबा मुझे स्कूल छोड़ दो, मुझे स्कूल जाना है। आज इनका ऑफ था लेकिन फिर भी ये मुझसे बोल रहे थे सुबह उठ के कि बाबा मुझे स्कूल छोड़ दो। तो मेरे दोस्तों, आप जितने भी लोग यहाँ यूरोप में और स्पेशली अगर पुर्तगाल में आ रहे हैं तो ये बहुत अच्छी जगह है स्कूलिंग के लिहाज से भी, और हर तरीके से आप जो हैं वो सुकून में आते हैं। स्कूल का माहौल बहुत अच्छा है, बहुत प्यार से टीचर्स पढ़ाती हैं। और बस आज का मेरे दोस्तों ब्लॉग यही था। अपना बहुत ख्याल रखें, इंशाल्लाह अगली वीडियो में आपसे मुलाकात होती है। अल्लाह हाफ़िज़।
Ai sim, Marianita, ai sim. Ai não, Marianita, ai não. Ai sim, Marianita, ai sim. Ai não, Marianita, ai não.
Muito obrigado pelos aplausos. Acho que eles merecem.